लोक्तंत्र का महापर्वह चुनाओं, मैं प्रदेश की जन्ता से प्रार्तना करता हूँ, अपने मत का उप्योग जरूर करें और प्रदेश की संव्द्धी और विकास के लिए जन्ता की कल्यान के लिए, लाडली बेहना जैसी योजनाएं जारी रखने के लिए, भारती जन् दिल्ली में हमारे कुछ बैठक्र या कमरों में बैठने वाले मित्र को ये लगता होगा जन्ता के बीच में तो चारों तरफ हमारे लिए प्यार और आशिरवाद है बीजेपी ने भर चड़कर लागली बेहन का प्रचार किया वहीं कॉंग्रेस कास्ट बेस सेंसिस पे बहुत जोड देती रहे आपका क्या कहना है कास्ट बेसेंगे हम समाज के सब वर्गों का कल्यान करते हैं कोई वर्ग ऐसा नहीं है जिसके कल्यान के काम भारती जन्ता पार्टी ने ना किये हो सारा देश एक है और हम लोग महला हैं तो उसमें हमारी सब बेहनों के कल्यान के काम किये किसान ने तो किसान कल्यान के काम किये गरीब है तो गरीब करल्यान के काम किये अंसू चिजाती हो जन जाती हो हमारा पिछला वर्ग हो सब के करल्यान के काम हमने किये कांगरेस यहां कहीं नहीं टिकेगी क्योंकि उनके समय मदप्रदेस बीमारू राज्य था आज मदुप्रदेश विक्सित प्रदेश है उनके समय जनता को कुछ नहीं मिला आज समाज के हर वर्ग लाभान बित हुए हैं और बहतर जीवन जी रहे हैं इसलिए भारती जनता पार्टी के साथ लोग हैं लोगतंत्र का महापरवे चुनाओं मैं प्रदेश की जनता से प्रार्टना करता हूँ अपने मत का उप्योग जरूर करें और प्रदेश की सम्रुद्धी और विकास के लिए जनता के कल्यान के लिए लाडली बहना जैसी योजनाएं जारी रखने के लिए भारती जनता पार् देखिए यह डिली में हमारे कुछ न्यूजरों में बैठने बाले मित्र या कमरों में बैठने बाले मित्रों को यह लगता होगा जनता के बीच में तो शारों तरफ हमारे लिए प्यार और आशीरवाद भी जैपी ने भड़ चड़कर लागणी बहां का प्रचार किया वह हम समाज के सब वर्गों का कल्यान करते हैं कोई वर्ग ऐसा नहीं है जिसके कल्यान के काम भारती जनता पार्टी ने ना किये हो सारा देस एक है और हम लोग महला हैं तो उसमें हमारी सब बेहनों के कल्यान के काम किये किसान ने तो किसान कल्यान के काम किये गरीब है तो गरीब करल्यान के काम किये अंसुच जाती हो जन जाती हो हमारा पिछला वर्ग हो सब के करल्यान के काम हमने किये हैं कांग्रेस ने बेरोजगारी गरीबी और इंफलेशन इन सब की बढ़ चड़ के बात के यही चीज़े नोंने करनाटक और हिमाच्र प्रदेश में की थी वहाँ पे नोंने सरकार बनाई कांग्रेस यहां कहीं नहीं ठिकेगी क्योंकि उनके समय मद्ध प्रदेश बीमारू राज्य था आज मद्ध प्रदेश विक्सित प्रदेश है उनके समय जनता को कुछ नहीं मिला आज समाच के हर वर्ग लाभान मित हुए हैं और बहतर जीवन जी रहे हैं इसलिए भारती जनता पार्टी के साथ लोग हैं